हेलो दोस्तों, G Educom channel पर सबको स्वागत है। इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे असाइनमेंट फर्स्ट सितंबर महीना का class 10th का साइंस विज्ञान पेपर को। ठीक है, चलो देखते हैं फर्स्ट नंबर क्वेश्चन क्या पूछा ना, पीएच का पूरा नाम लिखकर दैनिक जीवन में महत्व बताइए और कारण बताइए कि मुंह का पीएच 5.5 से कम होने पर दांत खराब होने क्यों शुरू हो जाता है। देखेंगे आंसर को। ठीक है, देखो पीएच का पूरा नाम पहले पूछा ना, पीएच का पूरा नाम क्या होता है? पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन अथवा पावर ऑफ हाइड्रोजन। ठीक है, अम्ल एवं क्षारकों की प्रबलता के अंतर समझने के लिए डेनमार्क के वैज्ञानिक कौन ना सोरेंस ने 1909 में एक पैमाना तैयारी किया जिसे पीएच स्केल कहते हैं। यहाँ पी का तात्पर्य क्या है ना, पोटेंस व शक्ति है, अर्थात दिए गए विलयन में हाइड्रोजन आयन अथवा H plus की मात्रा कितनी है यह पीएच द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। ठीक है, सेकंड में क्या पूछा है ना, दैनिक जीवन में पीएच का महत्व क्या है। देखो पीएच के अनुसार ही हमारे शरीर की जैव रासायनिक क्रियाएं संचालित होते हैं। हमारे आसपास पानी, मिट्टी आदि का पीएच हमारे दैनिक जीवन में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। हमारे दैनिक जीवन में पीएच का महत्व निम्नानुसार है। देखो क्या क्या है ना, फर्स्ट पॉइंट है हमारे आमाशय तनु हाइड्रोक्लोरिक अम्ल स्रावित करता है जो भोजन के पाचन में सहायता करता है। सेकंड में क्या है ना, हमारे रक्त का पीएच 6.8 से 7.8 तक होता है जो जैविक प्रक्रिया के लिए उपयुक्त होता है। थर्ड में क्या है ना, फसल उत्पादन में पीएच का महत्वपूर्ण भूमिका होता है। ठीक है, ये हो गया दैनिक जीवन में पीएच का महत्व। नेक्स्ट क्या पूछा है ना, मुंह का पीएच 5.5 से कम होने पर दांत खराब होने का कारण पूछा है। देखो हमारे दांतों का सामान्य पीएच कितना ना 5.5 है से कम होने पर मुंह के अंदर की प्रकृति अम्लीय हो जाता है जिससे दांतों में कैविटी आदि बनने लगते हैं और इस कैविटी में बैक्टीरिया पनपने लगते हैं जो दांतों को खराब करने लगते हैं। बीच में ये हो गया फर्स्ट नंबर क्वेश्चन का आंसर। ठीक है, इसी बीच में मैं एक बात बोलना चाहूँगा, अगर इस वीडियो आपको पसंद लग रहा है तो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करने के बाद पास में जो बेल आइकन है उसको प्रेस करना ताकि आपको मैं जब इस रिलेटेड वीडियो अपलोड करते रहूँगा आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। और दोस्तों को शेयर करने को बिल्कुल ना भूलना ताकि आपका दोस्त का भी फायदा हो सके। ठीक है, क्या है ना बच्चों, Subscribe करने से हमें थोड़ा एनकरेज मिलता है, ठीक है, इसलिए subscribe करने को बिल्कुल ना भूलें, ठीक है। चलो देखते हैं अभी सेकंड नंबर क्वेश्चन को। सेकंड नंबर क्वेश्चन क्या पूछा है ना, वो तब ज्ञान कीजिए जो सेल्सियस व फ़ारेनहाइट में समान हो। देखो सेल्सियस एंड फ़ारेनहाइट को समान करने के लिए देखेंगे। चलो सॉल्व क्या है ना, देखो Fahrenheit minus thirty two divided by two hundred twelve minus thirty two equal to Celsius के साथ समान करना है तो Celsius C minus zero divided by hundred minus zero. देखो उसको सॉल्व करते हैं तो एफ कितना, F minus thirty two divided by two hundred twelve minus कितना हो जाएगा, one eighty equal to C minus zero वही C and hundred minus zero वही हंड्रेड, ठीक है। नेक्स्ट क्या है ना, F minus thirty two divided by nine equal to C by five कैसे ना, हंड्रेड को वन एट्टी से डिवाइड किया गया तो कितना हो गया, नाइन फाइव और नाइन बचा, ठीक है। इसलिए five minus thirty two divided by nine equal to C by five हो गया। और इसको सॉल्व करने से क्या हो जाएगा ना, सी का वैल्यू कितना निकलेगा ना, five by nine whole into F minus thirty two. देखो सी इक्वल टू एफ करना है हमको, सेल्सियस इक्वल टू फ़ारेनहाइट करना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा ना, देखो सी कितना मिला ना, five by nine whole into C by minus thirty two. तो इसको सॉल्व करते हैं तो देखो nine degree Celsius equal to five degree Celsius minus one sixty. तो उसको उसके बाद क्या होगा, देखो नाइन डिग्री सेल्सियस ये प्लस है तो यहाँ लेफ्ट साइड को लाना है तो क्या हो जाएगा ना, nine degree Celsius minus five degree Celsius equal to minus one sixty degree हो गया। तो nine degree to five degree जाएगा कितना बचेगा, नाइन से फाइव जाएगा तो कितना बचेगा ना, four degree Celsius equal to minus one sixty. तो सी का मान कितना हो जाएगा ना, minus one sixty divided by four, तो कितना हो गया माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस। हमको क्या करना है ना, Celsius is equal to Fahrenheit करना है, है ना। तो सेल्सियस हमको कितना मिल गया, C equal to minus forty degree Celsius मिल गया। तो क्या हो जाएगा ना, Celsius is equal to Fahrenheit, अतएव माइनस फोर्टी डिग्री सेल्सियस ताप पर सेल्सियस एवं फ़ारेनहाइट समान होते हैं। ये हो गया सेकंड नंबर क्वेश्चन का सॉल्व। अब अब देखेंगे थर्ड नंबर क्वेश्चन को। देखो थर्ड नंबर क्वेश्चन क्या पूछा है ना, चालन, संवहन और विकिरण को अपने परिवेश के उदाहरण से समझाते हुए दो अंतर स्पष्ट कीजिए। मतलब दो दो एग्जाम्पल देना है। चलो देखते हैं सॉल्व को क्या है ना। देखो फर्स्ट है चालन को, है नहीं। चालन के द्वारा उष्म पदार्थ के एक स्थान से दूसरे स्थान तक पदार्थ के कोणों के द्वारा अपना स्थान छोड़े बिना ही संचरित हो जाते हैं।
उदाहरण देखेंगे तो फर्स्ट क्या है ना, देखो जब तवा को गर्म करते हैं तो उसकी डंडी भी गर्म हो जाती है कि नहीं। सेकंड एग्जाम्पल क्या है ना, जब लोहे की कील को एक कोने से आग में तपाया जाता है तब दूसरा कोण भी चालन के द्वारा गर्म हो जाता है कि नहीं। ये हो गया चालन का एग्जाम्पल। नेक्स्ट क्या देखेंगे ना, संवहन। देखो इस विधि में ऊष्मा द्रव या गैस में संचरित होती है। गर्म जल हल्का होकर ऊपर उठ जाता है और ऊपर का जल क्या हो जाएगा, ठंडा जल नीचे की ओर संचरित हो जा होने लगते हैं कि नहीं। देखो इसका उदाहरण देखेंगे, जब वो बर्तन में जल रखकर हम उसे गर्म करते हैं तो जल का ऊपर वाला भाग भी गर्म हो जाता है कि नहीं, जबकि आग केवल पेंदी पर जलता है, है नहीं। आग लेकिन पेंदी पर जलता है लेकिन ऊपर भाग गर्म हो जाता है कि नहीं। ये होगा क्या, संवहन का उदाहरण। सेकंड उदाहरण क्या है ना, रात के समय में रेत जल्दी ही ठंड हो जाती है कि नहीं, यह भी ऊष्मा के संवहन के कारण होता है। नेक्स्ट देखेंगे क्या है, विकिरण को ना, प्रकाश की तरह ऊष्मा का भी संचरण निर्वात में ही निर्वात में हो सकता है। विकिरण द्वारा ऊष्मा प्रकाश की चाल से ही सरल रेखा में संचरित होती है। इसका उदाहरण क्या है ना, देखो सूर्य का ताप पृथ्वी तक विकिरण के द्वारा ही पहुंच पाता है कि नहीं। सेकंड एग्जाम्पल क्या है ना, जब हम आग के कुछ दूर में बैठते हैं तो हमें आग के ताप का अनुभव होता है कि नहीं, यह भी ऊष्मा के विकिरण विधि से संवहन के कारण होता है। ठीक है, ये हो गया क्वेश्चन नंबर थ्री का आंसर। फोर नंबर क्वेश्चन क्या पूछा है ना, निम्नलिखित यौगिकों में अम्लीय मूलक व क्षारीय मूलक अलग कर आवेश सहित लिखिए। देखो कितना दिया है क्वेश्चन ना, A B C D E पाँच दिया है, तो उसको चलो देखते हैं। पहला पॉइंट क्या है, यौगिक होगा, दूसरा क्या हो जाएगा ना, अम्लीय मूलक हो जाएगा और क्या उसका क्षारीय मूलक। देखो ए नंबर में क्या दिया है ना, C U S O four, C U S O four को अम्लीय मूलक क्या आ जाएगा ना, S O four two minus रहेगा, तो क्षारीय मूलक क्या आ जाएगा, सी ओ टू प्लस हो जाएगा। वैसे बी नंबर क्या है ना, C H three C O O N H four. देखो इसका अम्लीय मूल्य कितना हो जाएगा ना, C H three C O O, और क्षारीय मूल्य कितना हो जाएगा ना, N H four plus. Next C क्या है ना, M G C L two. देखो इसका अम्लीय मूल्य कितना हो जाएगा ना, सी एल माइनस, और क्षारीय मूल्य कितना हो जाएगा ना, एम जी टू प्लस। वैसे डी नंबर क्या है ना, के एन ओ थ्री, इसका अम्लीय मूल्य कितना हो जाएगा ना, एन ओ थ्री माइनस, और क्षारीय मूल्य कितना हो जाएगा ना, के प्लस।
वैसे ई नंबर क्या है ना, सी ए ओ एच टू। देखो इसका अम्लीय मूल्य कितना हो जाएगा, ओ एच माइनस होगा। और क्षारीय मूल्य कितना हो जाएगा ना, सी ए टू प्लस हो जाएगा। इससे हमारा फोर नंबर कंप्लीट हो रहा है। चलो देखते हैं फाइव नंबर को। देखो फाइव नंबर क्वेश्चन क्या पूछा है ना, चार्ल्स डार्विन द्वारा सफर के दौरान किए गए महत्वपूर्ण अवलोकन का वर्णन कीजिए जिससे उन्हें जीवों का सिद्धांत प्रतिपादन करने में मदद मिली। देखो इसमें से कोई पांच पॉइंट लिखना है, ठीक है। चार्ल्स डार्विन ने जितना अवलोकन किए थे उनमें से कोई पांच पॉइंट लिखना है। चलो देखते हैं आंसर को। देखो बच्चों मैं इसमें बहुत शॉर्टकट में आंसर लिखा हूँ, है ना। आप लिखेंगे, लिखते समय थोड़ा पॉइंट्स को क्या है स्पेस रखकर लिखना है, ठीक है। चलो देखते हैं आंसर को। देखो चार्ल्स डार्विन द्वारा सफर के दौरान किए गए महत्वपूर्ण अवलोकन जिससे उन्हें जीवों का सिद्धांत प्रतिपादित करने में मदद मिली। क्या है ना, निम्ना निम्नानुसार है। देखो फर्स्ट नंबर क्या है ना, देखो सफर के दौरान डार्विन ने समुद्र के पानी के नमूनों का अध्ययन किया तो उसमें उन्हें कई प्रकार की कई प्रकार के जीवों जीव देखे और वे चकित हो गए। यहाँ पर उन्हें अद्भुत खाद्य श्रृंखला नजर आई। ऐसा ही कि उन्हें दक्षिण अमेरिका के जंगल एवं पहाड़ों पर तरह तरह के जीवों के बीच दिखाई दिया। उनके मन में आता रहा है, उनमें मन में क्या आता रहा ना, देखो हर तरफ संघर्ष है, मरो या मारो, जो बच सकता है वही बच रहा है। शायद भौगोलिक जरूरत के अनुसार जो ढल गया वही जीव बच जाता है, ठीक है। सेकंड नंबर क्या है ना, देखो उष्ण कटिबंधीय जंगलों में कई विविध प्रकार के प्राणियों और उनके आवास का अवलोकन डार्विन ने पहली बार किया था। देखो थर्ड नंबर पॉइंट क्या हो जाएगा ना, दक्षिण अमेरिकी पहाड़ियों के ऊपर उन्हें ऐसे चट्टान मिली जिसमें समुद्री जीवों के जीवाश्म मिले। साथ ही उन्हें एक ऐसे भूकंप का अनुभव हुआ जिससे समुद्र की सतह लगभग तीन मीटर तक ऊंची हो गई थी। इस प्रकार का अवलोकन यह दर्शा रहा था कि समय के साथ महाद्वीप और महासागर में व्यापक रूप से बदलाव आ सकता है। फोर नंबर क्या है ना, देखो रेतीले समुद्री किनारों के स्थान पर ऊंची चट्टानों से घिरे समुद्र किनारों के अवलोकन से डार्विन यह अनुमान लगा पाए कि निरंतर चलने वाली प्रक्रियाओं से भी पृथ्वी की सतह पर परिवर्तन आ सकता है, है ना। पांचवा अवलोकन क्या है, देखो विशालकाय विलुप्त स्तनधारियों, सरीसृपों इत्यादि के जीवाश्मों से डार्विन को पता चला कि पूर्व के जीवों और वर्तमान के जीवों में भिन्नताओं के साथ साथ समानताएं भी है। अर्थात पृथ्वी की सतह पर परिवर्तन के साथ साथ जीवों में भी परिवर्तन आया होगा। तो ये था क्या डार्विन का अवलोकन। ठीक है, इससे हमारा क्या होता है ना, साइंस पेपर का पाँच नंबर क्वेश्चन आंसर खत्म होता है और पूरा साइंस कंप्लीट होता है फर्स्ट असाइनमेंट ऑफ सितंबर। एक बात बोलना चाहूँगा, अगर अब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए होंगे तो सब्सक्राइब अवश्य करना, ताकि आने वाले समय पे भी हम जब इस रिलेटेड वीडियो अपलोड करेंगे आपको नोटिफिकेशन मिलेगा। ठीक है, thank you.
Thanks for watching this video.